हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। मैं kumar sujit, आप सभी को मेरे youtube channel Exam bindu पर स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों को भारत से संबंधित कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर बताने वाले हैं, जो आपके सभी आगामी एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। सो आप लोग वीडियो में शुरू से अंत तक जरूर बने रहिए। तो चलिए आज के इस बेहतरीन क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले बता दूं दोस्तों, इसका पहला पार्ट पहले अपलोड हो चुका है, जिसमें से बहुत सारे क्वेश्चन यूपी पुलिस में पूछे गए थे। अगर आप लोग उस वीडियो को नहीं देखे तो नीचे डिस्क्रिप्शन या आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा, वहां से आप लोग उस वीडियो को देख लेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ नज़र डाल लेते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? किसमें? अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? कौन थे? अमर्त्य सेन। इसका राइट आंसर भी आपका अमर्त्य सेन हो जाएगा। किसमें? तो अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय थे। कौन? अमर्त्य सेन। चलिए अगले प्रश्न को देख लेते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री कौन थे? भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री कौन थे? कौन थे? डॉक्टर मनमोहन सिंह। इसका राइट आंसर आपका ये डॉक्टर मनमोहन सिंह हो जाएगा। भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? कौन थी? तो मदर टेरेसा। इसका राइट आंसर आपका भी मदर टेरेसा हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला मदर टेरेसा थी। देखिए अगला प्रश्न है, भारत रत्न प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन थी? भारत रत्न प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन थी? कौन थी? तो श्रीमती इंदिरा गांधी। इसका राइट आंसर आपका बी श्रीमती इंदिरा गांधी हो जाएगा। भारत रत्न प्राप्त करने वाली सबसे पहली महिला श्रीमती इंदिरा गांधी थी। देखिए अगला प्रश्न है, प्रथम महिला चिकित्सक कौन थी? प्रथम महिला चिकित्सक कौन थी? प्रथम महिला चिकित्सक कौन थी? तो कादम्बिनी गांगुली। कौन? तो इसका राइट आंसर सी आपका कादम्बिनी गांगुली हो जाएगा, जो प्रथम भारतीय महिला चिकित्सक थी। क्या थी? तो प्रथम भारतीय महिला चिकित्सक थी। कौन? कादम्बिनी गांगुली। इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में तीनों क्षैतिज पट्टियाँ किस अनुपात में रहते हैं? राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में तीनों क्षैतिज पट्टियाँ किस अनुपात में रहते हैं? किस अनुपात में रहते हैं? तो वन एक अनुपात एक अनुपात एक में। किस अनुपात में रहते हैं? तो one ratio one ratio one में। देखिए अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा का गहरा केसरिया रंग क्या दर्शाता है? जो अपना भारतीय का राष्ट्रीय ध्वज है तिरंगा, उसका गहरा केसरिया रंग क्या दर्शाता है? क्या दर्शाता है? तो ताकत और साहस का प्रतीक है। कौन? केसरिया रंग। जो तिरंगा का अपना केसरिया रंग है किसका प्रतीक है? तो ताकत और साहस का। देखिए अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में सबसे ऊपर कौन सा रंग होता है? भारतीय राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में सबसे ऊपर कौन सा रंग होता है? कौन सा रंग होता है? तो गहरा केसरिया रंग। कौन सा रंग? गहरा केसरिया रंग। इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। गहरा केसरिया रंग राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में सबसे ऊपर होता है। देखिए अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में बीच में कौन सा रंग रहता है? राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे के बीच में कौन सा रंग रहता है? बीच में कौन सा रंग रहता है? तो सफ़ेद। कौन सा रंग रहता है? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सफ़ेद। राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे के बीच में सफ़ेद रंग होता है। देखिए अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में सबसे नीचे कौन सा रंग रहता है? राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में सबसे नीचे कौन सा रंग रहता है? कौन सा रंग रहता है? तो हरा रंग। कौन सा रंग? तो हरा रंग। इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, हरा रंग। तिरंगे में सबसे नीचे हरा रंग होता है। दोस्तों मुझे पता है सब भी प्रश्न का आंसर आपको पता है, लेकिन मैं आपको आपको रिवीजन के लिए सभी बता रहा हूँ। ये सभी बेसिक लेवल के क्वेश्चन आंसर है जो आपको एक बार रिवाइज कर लेना चाहिए। इसमें से बहुत सारे कॉम्पिटिटिव लेवल के एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, जो अभी यूपी पुलिस में बहुत सारे क्वेश्चन बेसिक लेवल से पूछे गए थे। तो आप लोगों को पता है, फिर भी आप लोग पूरा वीडियो एक बार ज़रूर देखें ताकि आपको लोगों के फिर से रिवाइज हो सके। तो चलिए अगले प्रश्न को देख लेते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात कितना होता है? जो भारतीय राष्ट्रीय ध्वज है उसका लंबाई चौड़ाई का अनुपात कितना है? कितना है? तो तीन अनुपात दो, थ्री रेशियो टू है। कितना? तो थ्री रेशियो टू है। इसका राइट आंसर सी आपका हो जाएगा। राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात कितना है? तो थ्री रेशियो टू है, तीन अनुपात दो है। देखिए अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का सफेद पट्टी किस बात का संकेत है? राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का सफेद पट्टी किस बात का संकेत है? किस बात का संकेत है? तो शांति और सत्य का। कौन सा पट्टी? तो सफेद पट्टी। सफेद जो तिरंगे में रंग रहता है उस किसका प्रसिद्ध है, प्रतीक है? तो शांति और सत्य का, शांति और सत्य का प्रतीक है।
देखिए अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का रंग हरा रंग क्या दर्शाता है? जो भारतीय राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है उसका हरा रंग क्या दर्शाता है? क्या दर्शाता है? विकास और उर्वरता को। किसको दर्शाता है? तो विकास और उर्वरता को। इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, विकास और उर्वरता। राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का हरा रंग विकास और उर्वरता दर्शाता है। क्या? विकास और उर्वरता। देखिए अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे के चक्र में कितनी तिलियां होती है? राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे के चक्र में कितनी तिलियां होती है? कितनी तिलियां होती है? तो चौबीस। इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, चौबीस। भारतीय राष्ट्रीय तिरंगे के चक्र में चौबीस तिलियां होती है। कितनी? तो चौबीस तिलियां होती है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप कब अपनाया था? भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप कब अपनाया था? कब अपनाया था? तो बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। कब अपनाया था? तो बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है। इसका राइट आंसर आपका बी मोर हो जाएगा। भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? तो मोर है। देखिए अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रीय पुष्प क्या है? भारत का राष्ट्रीय पुष्प क्या है? भारत का राष्ट्रीय पुष्प क्या है? तो कमल है। क्या है? कमल है। इसका राइट आंसर आपका एक कमल हो जाएगा। भारत का राष्ट्रीय पुष्प क्या है? तो कमल है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पेड़ क्या है? भारत का राष्ट्रीय पेड़ क्या है? क्या है? भारत का राष्ट्रीय पेड़ बरगद है। इसका राइट आंसर आपका सी बरगद हो जाएगा। भारत का राष्ट्रीय पेड़ बरगद है। क्या है? बरगद है। देखिए अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रगान क्या है? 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 तो जनगण मन। जनगण मन भारत का राष्ट्रगान है। इसका राइट आंसर आपका बी जनगण मन हो जाएगा। भारत का राष्ट्रगान जनगण मन है। देखिए अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय नदी है। भारत का राष्ट्रीय नदी कौन है? तो गंगा। भारत का राष्ट्रीय नदी कौन है? गंगा। इसका राइट आंसर आपका डी गंगा हो जाएगा। भारत का राष्ट्रीय नदी कौन है? तो गंगा है। देखिए अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव क्या है? भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव क्या है? भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव क्या है? तो डॉल्फिन। इसका राइट आंसर आपका सी डॉल्फिन हो जाएगा। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव क्या है? तो डॉल्फिन है। देखिए अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? तो बाघ है। कौन है भारत का राष्ट्रीय पशु? तो बाघ है। इसका राइट आंसर आपका बी बाघ हो जाएगा। भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? तो बाघ है। देखिए अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय गीत क्या है? भारत का राष्ट्रीय गीत क्या है? क्या है? तो वंदे मातरम। इसका राइट आंसर आपका ये हो जाएगा, वंदे मातरम भारत का राष्ट्रीय गीत है। और राष्ट्रीय गान कौन है? तो जनगण मन है। वंदे मातरम राष्ट्रीय गीत है। इसमें कौन बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि राष्ट्रीय गीत क्या है और राष्ट्रीय ज्ञान क्या है, तो आप लोग इसका कंफ्यूजन दूर कर लेंगे। राष्ट्रीय गीत क्या है? तो वंदे भारत है। कौन है? वंदे भारत राष्ट्रीय गीत है। और राष्ट्रीय ज्ञान क्या है? तो जनगण मन है। क्या राष्ट्रीय गान है? तो जनगण मन है। इसको आप लोग अच्छे तरह से देख लेंगे। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम है, राष्ट्रीय गान जनगण मन है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय फल क्या है? भारत का राष्ट्रीय फल क्या है? आम है। क्या है भारत का राष्ट्रीय फल? आम है। तो इसका राइट आंसर भी आपका आम हो जाएगा। भारत का राष्ट्रीय फल क्या है? आम है। देखिए अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? हॉकी। इसका राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो हॉकी है। तो दोस्तों चलिए अगले प्रश्न को देख लेते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, भारत की सबसे अधिक सौर ऊर्जा उत्पादन कहाँ होता है? भारत की सबसे अधिक कहाँ सौर ऊर्जा उत्पादन होता है? कहाँ होता है? तो राजस्थान में। कहाँ होता है? तो इसका राइट आंसर ये राजस्थान हो जाएगा। भारत का सबसे अधिक कहाँ सौर ऊर्जा उत्पादन होता है? तो राजस्थान में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पवन ऊर्जा का सबसे उत्पादक राज्य कौन सा है? भारत में पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? कौन है? तो तमिलनाडु है। इसका राइट आंसर बी तमिलनाडु। भारत का पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? तो तमिलनाडु है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में स्थापित कुल ऊर्जा क्षमता का कितना परसेंट पवन ऊर्जा से प्राप्त होता है? भारत में स्थापित कुल ऊर्जा क्षमता का कितना परसेंट पवन ऊर्जा से प्राप्त होता है? कितना परसेंट? तो सिक्स परसेंट। इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। कितना परसेंट? तो सिक्स परसेंट। किससे प्राप्त होता है? तो पवन ऊर्जा से प्राप्त होता है। भारत में स्थापित कुल ऊर्जा क्षमता का कितना परसेंट पवन ऊर्जा से प्राप्त होता है? तो सिक्स परसेंट। कितना? Six percent. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पवन ऊर्जा का विकास कब से प्रारंभ हुआ था? भारत में पवन ऊर्जा का विकास कब से प्रारंभ हुआ था? कब से हुआ था? तो उन्नीस सौ नब्बे से। इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। कब से? तो उन्नीस सौ नब्बे से। उन्नीस सौ नब्बे से पवन ऊर्जा का विकास का प्रारंभ हुआ था। कब से? तो उन्नीस सौ नब्बे से। देखिए अगला प्रश्न है, भारत में परमाणु ऊर्जा विनियामक बोर्ड कब स्थापित हुआ था? भारत में परमाणु ऊर्जा विनियामक बोर्ड कब स्थापित हुआ था? कब स्थापित हुआ था? तो पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ तिरासी को। इसका राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ तिरासी को भारत में प्रथम परमाणु ऊर्जा विनियामक बोर्ड स्थापित हुआ था। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? कहाँ है दोस्तों? तो मुंबई में। इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, मुंबई। परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? तो मुंबई में है। कहाँ? मुंबई में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सिनेमा का जनक थे, भारतीय सिनेमा का जनक कौन थे? तो भारतीय सिनेमा का जनक कौन थे? तो दादा साहब फाल्के। कौन है? तो इसके राइट आंसर हो जाएगा बी, दादा साहेब फाल्के। भारतीय सिनेमा का जनक कौन थे? तो दादा साहेब फाल्के थे। कौन? दादा साहेब फाल्के। देखिए अगला प्रश्न है, भारत में डाक व्यवस्था करने वाला ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन था? भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाला ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन था? कौन था? तो लॉर्ड डलहौजी। इसका राइट आंसर आपका ये हो जाएगा। कौन? तो लॉर्ड डलहौजी। क्या शुरू करने वाला प्रथम ब्रिटिश गवर्नर था? तो डाक शुरू करने वाला, डाक व्यवस्था शुरू करने वाला ब्रिटिश गवर्नर प्रथम कौन था? तो लॉर्ड डलहौजी था। इसका राइट आंसर आपका ए हो जाएगा।
देखिए अगले प्रश्न है, भारत में शिक्षा है एक, भारत में शिक्षा क्या है? क्या है? तो मूलभूत अधिकार है। कौन सा अधिकार है? तो मूलभूत अधिकार है। शिक्षा कौन सा अधिकार है? मूलभूत अधिकार है। इसका राइट आंसर आपका डी हो जाएगा, मूलभूत अधिकार है। देखिए अगला प्रश्न है, भारत के तीसरे राष्ट्रपति कौन थे जिनका अपने कार्यकाल में ही निधन हुआ था? भारत के तीसरे राष्ट्रपति कौन थे जिनका अपने कार्यकाल में ही निधन हुआ था? कौन थे? तो डॉक्टर जाकिर हुसैन। इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। डॉक्टर जाकिर हुसैन ऐसे एक राष्ट्रपति थे जिनका निधन उनके कार्यकाल में ही हुआ था। किसके? तो डॉक्टर जाकिर हुसैन का। देखिए अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय ध्वज नियम कब से लागू कर दिया गया था? भारत का राष्ट्रीय ध्वज नियम कब से लागू कर दिया गया था? कब से? तो 2002 से। 2002 से। इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, 2002। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा नदी दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है? कौन सा नदी दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है? कौन सी नदी कहलाती है? तो गोदावरी नदी। इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। कौन सी नदी कहलाती है? तो गोदावरी नदी। क्या कहलाती है? तो भारत की गंगा कहलाती है, दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है। कौन सी नदी? तो गोदावरी नदी। देखिए अगला प्रश्न है, प्रतिवर्ष भारत का बृहत्तम पशु मेला लगता है। प्रतिवर्ष भारत का सबसे बड़ा पशु मेला कहाँ लगता है? तो सोनपुर में। इसका राइट आंसर डी आपका हो जाएगा। अभी हाल ही में यूपी पुलिस में भी एक क्वेश्चन आया था कि सोनपुर मेला कहाँ लगता है, किस राज्य में सोनपुर मेला लगता है? तो कहाँ लगता है? तो बिहार में। बिहार में भारत का सबसे बड़ा पशु मेला लगता है। कहाँ? तो सोनपुर में। बिहार के सोनपुर में भारत का सबसे बड़ा पशु मेला लगता है। तो इसका राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। देखिए अगला प्रश्न है, भारत का बोस्टन किसे कहा जाता है? भारत का बोस्टन किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? तो अहमदाबाद को। क्या कहा जाता है? भारत का बोस्टन किसे? तो अहमदाबाद को भारत का बोस्टन कहा जाता है। इसका राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। बोस्टन किसे कहा जाता है? तो अहमदाबाद को। देखिए अगले नंबर प्रश्न है, ग्लोब पर कर्क रेखा भारत के किन राज्यों से होकर गुजरती है? ग्लोब पर कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? कितने राज्य से होकर गुजरती है? तो आठ राज्य से। आठ राज्य से भारत का कर्क रेखा होकर गुजरती है। कितने राज्य से? तो आठ राज्य से। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। दोस्तों इसके ऊपर डिटेली वीडियो मैं बना चुका है, आप लोग मेरे प्ले, प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, भारत के निम्न में से किस राज्य में पुरुष की संख्या स्त्रियों से कम है? भारत के निम्न में से किस राज्य में पुरुषों की संख्या स्त्रियों से कम है? किस राज्य में? तो केरल में। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, केरल। केरल में पुरुषों की संख्या स्त्रियों से कम है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे ऊंचा बांध भाखड़ा किस नदी पर बना है? भारत में सबसे ऊंचा बांध भाखड़ा किस नदी पर बना है? किस नदी पर बना है? तो सतलज नदी पर। भाखड़ा बांध किस नदी पर बना है? तो सतलज नदी पर, सतलुज नदी पर। सबसे ऊंचा बांध कौन होता है? तो भाखड़ा बांध है। कौन है? भाखड़ा बांध, जो किस नदी पर बना हुआ है? तो सतलज नदी पर। देखिए अगला प्रश्न है, भारत की पहली आयरन स्टील कंपनी कहाँ स्थित है? भारत की पहली आयरन स्टील कंपनी कहाँ स्थित है? कहाँ? तो जमशेदपुर में। भारत की पहली आयरन स्टील कंपनी कहाँ स्थित है? तो जमशेदपुर में। इसका राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, जमशेदपुर। देखिए अगला प्रश्न है, भारत का कौन सा राज्य शक्कर का कटोरा कहलाता है? भारत का कौन सा राज्य शक्कर का कटोरा कहलाता है? कौन? तो उत्तर प्रदेश। इसका राइट आंसर आपका डी हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। क्या कहलाता है? तब शक्कर का कटोरा कहलाता है। शक्कर का कटोरा, चीनी का कटोरा किस राज्य को कहा जाता है? तो उत्तर प्रदेश को। आपको ऐसा भी पूछ सकता है कि किस राज्य को चीनी का कटोरा कहा जाता है? तो उत्तर प्रदेश को। देखिए अगले प्रश्न है, भारत के कितने राष्ट्रीय राजमार्ग है? भारत में कितने राष्ट्रीय राजमार्ग है? कितने हैं? तो 228 है। इसका राइट आंसर डी है। कितने राष्ट्रीय राजमार्ग है? तो 228। कितने? 228 भारत में राष्ट्रीय राजमार्ग है। देखिए अगला प्रश्न है, भारत का एकमात्र स्थान जहाँ टीन पाया जाता है। भारत में एक ऐसा स्थान है जहाँ टीन पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? तो हजारीबाग। कहाँ? हजारीबाग में टीन पाया जाता है। इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। कहाँ? हजारीबाग। क्या पाया जाता है? तो टीन पाया जाता है। देखिए अगले प्रश्न है, वह नदी घाटी जिसे भारत का रूर के नाम से पुकारा जाता है, वह कौन सी नदी घाटी है जिसे भारत का रूर के नाम से पुकारा जाता है? किस नदी को? तो दामोदर, दामोदर नदी को। इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, दामोदर नदी। दामोदर नदी को किस नाम से पुकारा जाता है? तो रूर के नाम से। किस नाम से? तो रूर के नाम से। आप लोग याद रखेंगे कौन से नाम से पुकारा जाता है? तो रूर के नाम से। किस नदी को? तो दामोदर नदी को।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य को भारत का खाद्यान्न भंडार के रूप में जाना जाता है? भारत के किस राज्य को भारत का खाद्यान्न भंडार के रूप में जाना जाता है? किसे? तो पंजाब को। पंजाब को भारत का खाद्यान्न भंडार के रूप में जाना जाता है। किसे? पंजाब को। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शांत घाटी स्थित है। शांत घाटी कहाँ स्थित है? तो केरल में स्थित है। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, केरल। कौन घाटी? तो शांत घाटी। शांत घाटी कहाँ स्थित है? तो केरल में। देखिए अगले प्रश्न है, मदुरई क्या है? मदुरई कहाँ है? मदुरई कहाँ है दोस्तों? मदुरई कहाँ है? तो तमिलनाडु में है। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, तमिलनाडु। मदुरई कहाँ है? तो तमिलनाडु में है। कहाँ? तमिलनाडु में मदुरई। तो दोस्तों भारत से संबंधित कुछ पाँच पचास मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यही था। अगले भाग में भी, अगले पार्ट में भी मैं आपको भारत से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर बताऊंगा। अगर आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए आप लोगों से विदा लेते हैं, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।